Hello guys, my name is Nisha Saini and welcome to UGC NET Literary Sphere. So guys, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Rayaprolu Subba Rao जी। सो, आज जैसा कि आपको पता है कि मैंने Indian writers in translation पर एक सीरीज़ शुरू कर रखी है अपने चैनल पर, तो उस सीरीज़ के फाइव लेक्चर्स मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ। आज की जो हमारी वीडियो है वह इस सीरीज़ का सिक्स्थ लेक्चर रहने वाली है। तो जो पुरानी पांच लेक्चर्स हैं उनका लिंक जो है वो मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, या फिर मैंने एक प्लेलिस्ट भी बना रखी है Indian writers in translation के नाम से, आप मेरे चैनल पर वहाँ पर जाकर भी इन लेक्चर्स को देख सकते हैं। तो आइए आज की जो वीडियो है वो शुरू करते हैं। जो Rayaprolu Subbarao जी हैं, Rayaprolu Subbarao 1892 में Guntur district के Garlapadu village में बोर्न हुए। He was among the pioneers of modern Telugu literature. इनके बारे में एक चीज़ याद रखनी है कि जो सुब्बा राव जी हैं वो एक Telugu writer हैं, ये इनकी चीज़ में बारे में important चीज़ है। इनको Abhinava Nannaya के नाम से भी जाना जाता है, Abhinava Nannaya के नाम से जाना जाता है। इनके मामा अवारी सुब्रमण्यम शास्त्री ने शुरू में इन्हें संस्कृत और तेलुगु सिखाई थी। बाद में इन्होंने काकीनाडा और राजमुंद्री से अपनी जो एजुकेशन है उसको कंप्लीट किया था। उसके बाद जो उस्मानिया यूनिवर्सिटी हैदराबाद है, इस यूनिवर्सिटी ने 1919 में डिपार्टमेंट ऑफ तेलुगु की शुरुआत की थी 1919 में, ठीक है जी। और जो सुब्बा राव जी हैं, सुब्बा राव जी ने 25 इयर्स तक यहाँ प्रोफेसर और इस डिपार्टमेंट के हेड के रूप में काम किया था। और इसके साथ साथ वह तेलुगु अकेडमी हैदराबाद द्वारा पब्लिश आंध्रा महाभागवत के चीफ एडिटर भी रहे थे। अगर हम बात करें इनके राइटिंग स्टाइल की, तो इनका जो लिटरेचर है, इनका literature Telugu Indian culture and western ideas का मिक्सचर है। वह Telugu literature में western romanticism specially English lyric style को लेकर आए। हालांकि इन्होंने अपनी राइटिंग में classical Sanskrit and Telugu metre को फॉलो किया और as a common language Sanskrit और तेलुगु को कभी भी नहीं छोड़ा। तो अगर हम बात करें इनके important थीम्स की कि इनके works में हमें कौन-कौन से जो थीम्स हैं वो देखने को मिलते थे, तो जो sensual material, sensual material, love of nature, patriotism, spirituality, humanitarianism and जो सोशल रिफॉर्म है, इनके लिटरेचर के मेन थीम्स होते हैं। सेंसुअलिटी को बेसिकली दो पार्ट्स में डिवाइड किया जा सकता है, यूनियन और सेपरेशन।
जो सुब्बा राव जी हैं उन्होंने अपने works में सेपरेशन को प्रेफर किया है। वो हमेशा अपने works में सेपरेशन को दिखाते हैं। इनकी जो फर्स्ट इंडिपेंडेंट पोएम है जिसका नाम है Trunakankanamu, ये इनकी फर्स्ट इंडिपेंडेंट पोएम है जिसका नाम है Trunakankanamu. इसमें जो सुब्बा राव जी हैं उन्होंने लव में सेपरेशन का जो दुख होता है उसे नरेट किया है। इस पोएम में हीरो की लवर किसी दूसरे पर्सन से शादी कर लेती है और हीरो अनमैरिड रहकर उसकी याद में सफ़र करता रहता है। पोएम के एंड में हीरो का लव प्लेटोनिक लव और फ्रेंडशिप में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। इस पोएम में सुब्बा राव की हीरोइन किसी दूसरे पर्सन से मैरिड होते हुए भी हीरो के साथ अपने प्लेटोनिक रिलेशनशिप को कंटिन्यू रखती है। अगर हम बात करें इनके दूसरे वर्क की जिसका नाम है Kashta Kamala. जो Kashta Kamala वर्क है इसमें कमला दो लोगों से प्यार करती है। इसमें एक करेक्टर है जिसका नाम है कमला, तो वो दो लोगों से प्यार करती है। हालांकि उसका जब उसका एक लवर, आ, उसे लव लेटर लिखता है तो वह सुसाइड कमिट कर लेती है इस बात पर। तो ये इनका सेकंड है। इसमें भी सेपरेशन को दिखाया गया है। Kashta Kamala नामक जो वर्क है इसमें भी सुब्बा राव जी ने सेपरेशन को दिखाया है। इसके अलावा सुब्बा राव जी एक ग्रेट पेट्रियट और तेलुगु नेशनलिस्ट भी हैं। उन्होंने सोए हुए तेलुगु प्राइड को जगाने के लिए तेलुगु वॉरियर्स की ग्रेटनेस को खूब ज़्यादा खूब सराहा है। सुब्बा राव जी ने तेलुगु romanticism को डिफाइन किया और Telugu literature में एक नए एरा की शुरुआत की है। इनके बारे में आपने एक बात ज़रूर याद रखनी है कि इन्होंने Telugu literature में Amalina Shringara Tatvamu कॉन्सेप्ट को इंट्रोड्यूस किया था। Amalina Shringara Tatvamu ये जो कॉन्सेप्ट है इसको इंट्रोड्यूस इन्होंने अपने works में किया था। अब आप ये सोचोगे कि ये जो है अमलिना तत्वमु, सॉरी अमलिना श्रृंगार ये होता क्या है। यह बेसिकली जो सुब्बा राव जी हैं, सुब्बा राव जी की जो लव फिलोसफी है जिसमें कि इमोशन की इसेंशियल ब्यूटी को वेरियस फॉर्म जैसे कि friendship, affection, tenderness and love के रूप में हाईलाइट किया जाता है, इसे ही अमलिना श्रृंगार बोला जाता है। अगर इजी वर्ड्स में बताऊं तो यह बेसिकली एक अब्स्ट्रैक्ट और स्पिरिचुअल लव होता है जो कि विप्रलंभ पर बे, बेस होता है। अब विप्रलंभ बेसिकली क्या होता है, यह फिजिकल, ये एक ऐसा लव होता है जहाँ पर जो फिजिकल यूनियन होती है वो इम्पॉसिबल होती है और इसी इम्पॉसिबिलिटी के कारण जो लवर्स है वो इटर्नल लव को अटेन कर पाते हैं। तो बेसिकली अगर मैं साफ-साफ शब्दों में आपको बताऊं तो जो अमलिना श्रृंगार क्या होता है वो क्या होता है कि इसमें आ, ये एक ऐसा लव होता है जिसमें कि फिजिकल यूनियन इम्पॉसिबल होती है और इसी कारण से जो लवर्स हैं वो प्लेटोनिक लव या इटर्नल लव को हासिल करते हैं। जैसे कि मैंने पीछे इनकी एक पोएम का एग्जाम्पल दिया था, टुन Trunakankanamu, जो इनकी पोएम है उसमें भी जो हीरो है उसकी लवर किसी और से शादी कर लेती है और जो हीरो है वो उसके पीछे से अनमेरिड रहता है और उसकी याद में सफ़र करता रहता है और बाद में उसका जो लव है वो इटर्नल या प्लेटोनिक लव में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। दूसरी तरफ जो लवर है, हालांकि उसकी शादी किसी और से हो जाती है बट स्टिल वो अपना जो प्लेटोनिक रिलेशनशिप है वो हीरो के साथ बरकरार रखती है। तो इसी कॉन्सेप्ट को इन्होंने अमलिना श्रृंगार का नाम दिया है। इस कॉन्सेप्ट को सुब्बा राव जी ने इंट्रोड्यूस किया था Telugu literature में, जहाँ पर प्यार में सेपरेशन को दिखाया जाता है, वही होता है अमलिना श्रृंगार। उसके बाद हम बात करते हैं, मुझे लगता है कि आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होएगा, है ना। आगे हम चलते हैं, इनको कौन-कौन से अवार्ड मिले थे। तो जो सुब्बा राव जी हैं इनको 1977 में कलापूर्णा अवार्ड दिया था आंध्रा यूनिवर्सिटी ने। उसके बाद 1965 में इन्हें Sahitya Akademi Award मिला था अपने एक वर्क के लिए जिसका नाम है Misra Manjari. तो ये इनके वर्क का नाम है जिसके लिए इन्हें Sahitya Akademi Award मिला था। अब हम सीधा मूव करते हैं इनके works पर कि इन्होंने कौन-कौन से works लिखे हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इनके translation की, जो इन्होंने दूसरों के works को ट्रांसलेट किया है। तो सबसे पहले है सुंदरकंडा। जो ये सुंदरकंडा है इसको इंग्लिश में बोलते हैं ब्यूटी सेक्शन। तो ये जो वर्क है वाल्मीकि की जो रामायण है, वाल्मीकि की रामायण का ये तेलुगु translation है बेसिकली। नेक्स्ट इनका वर्क है वो है ललिता। जो ललिता है ये ओलिवर गोल्डस्मिथ का जो वर्क है the hermit, उसकी तेलुगु translation है। नेक्स्ट इनका जो वर्क है, जो translation है, उसका नाम है मधु कलासमू। जो मधु कलासमू है इसको इंग्लिश में बोलते हैं लिकर पीचर। तो ये जो वर्क है ये रुबायत, रुबायत ऑफ ओमर खय्याम की तेलुगु translation है। उस ये तो इनकी होगी सारी की सारी translation. अब हम बात करेंगे इनके इंडिपेंडेंट works की, जो इन्होंने खुद लिखे हैं। जो इनके खुद के लिखे हुए वर्क हैं वो स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। जो सबसे पहला वर्क है वो है Trunakankanamu, जि, जिसको इंग्लिश में ग्रास ब्रेसलेट भी बोलते हैं, जिसको इंग्लिश में हम बोलते हैं ग्रास ब्रेसलेट। ये इनका फर्स्ट वर्क है। और नेक्स्ट इनका वर्क जो है वो है Andhravali. जो Andhravali वर्क है उसको इंग्लिश में बोलते हैं आंध्रा रो। ये इनका बहुत ही important वर्क है, आप चाहो तो आप इसकी समरी भी कर सकते हो। थर्ड इनका जो वर्क है वो है Kashta Kamala. जो Kashta Kamala वर्क है उसको इंग्लिश में बोलते हैं कमला इन डिस्ट्रेस। नेक्स्ट इनका जो वर्क है वो है Vanamala. जो Vanamala वर्क है उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे फॉरेस्ट नेकलेस।
और जो नेक्स्ट वर्क है वह है Misra Manjari, और जो Misra Manjari है उसको इंग्लिश में बोलते हैं मिक्स्ड बुके। जो नेक्स्ट इनका वर्क है वो है नेक्स्ट इनका वर्क है उसका नाम है Jadakutchulu. और ये Jadakutchulu जो वर्क है ये इनको इंग्लिश में बोलते हैं ब्रेड टेसल्स। सो ये इनके इंडिपेंडेंट वर्क है। इनकी एक और पोएम है जो इनकी बहुत ज़्यादा important पोएम है, बहुत important है ये वर्क, इनका बहुत पॉपुलर वर्क है जिसका नाम है एडे समेगिना इंडू कलिंडिना। गाइज आप प्लीज़ इसकी प्रोनाउंसिएशन एक बार देख लेना, बिकॉज ये तेलुगु वर्क्स हैं तो इनकी प्रोनाउंसिएशन थोड़ी सी गड़बड़ हो जाती है। फिर भी मैं एक बार मैंने अपना बेस्ट दिया है, एडे समेगिना एंडू कलिडिना, ये इसका इनका एक वर्क है, ये एक पोएम है बेसिकली जो कि बहुत ही पॉपुलर पोएम है इनकी। सो गाइज़ ये इनके बारे में मैंने जो भी इंफॉर्मेशन थी वो बताया है। मैं इनके वर्क्स को डिटेल में मैंने आपको नहीं कराया because English point of view से जितनी इन्फॉर्मेशन हमारे पास होनी चाहिए वो मैंने आपको बता दी है। और मैं यहाँ पे एक चीज़ और क्लियर कर दूँ, जैसे कि मैं दो लेक्चर्स पहले भी बना चुकी हूँ, अप्पा राव जी पर बनाया है मैंने एक तो लेक्चर, और जो कल की जो हमारी वीडियो थी उसमें मैंने आपको कृष्ण शास्त्री जी के ऊपर भी एक यू नो लेक्चर प्रोवाइड किया था। और जो आज का हमारा सुब्बा राव जी है, ये तीन ऐसे राइटर हैं जिनको जो अभी रिसेंट एचपी का असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्ज़ाम हुआ था उनमें इन राइटर्स को पूछा गया था कि ये जो राइटर्स हैं वो किस लिटरेचर से बिलोंग करते हैं। सो ये जो तीनों राइटर हैं वो किससे बिलोंग करते हैं, तेलुगु, मॉडर्न Telugu literature से बिलोंग करते हैं। सो ये चीज़ आपने माइंड में रखनी है क्योंकि Writers in translation नाम की जो सीरीज़ है उसमें ये सब क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। सो इसीलिए ये सीरीज़ मैंने शुरू की है। आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। And if you like the video please don't forget to like, share and subscribe. And if you have any doubt you can ask me in the comment section below. Thank you so much for watching the video guys.